फ्रेंड्स क्या हो अगर हम लोग को ये कैंडल मिल जाए रनिंग मार्केट में, तो फ्रेंड्स क्या होता है, जो हमारा Chartink स्क्रीनर्स होता है वो हमको हेल्प करता है एक पर्टिकुलर ट्रेंड ढूँढने में। जैसा कि यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों, स्टॉक नीचे आया और यहाँ से उसने यू टर्न मारा। तो फ्रेंड्स यहाँ पे हुआ क्या है, आप देख सकते हो दोस्तों डोजी बना है, लेकिन डोजी कहीं भी बनेगा तो वहाँ पे हम लोग को एंट्री नहीं लेना है। डोजी के पहले और बाद की कंडीशन भी मैंने इंप्लीमेंट की है। हमको क्या होना चाहिए, पहले जो है डोजी के उसके पहले डाउनफॉल होना चाहिए, दूसरा डोजी बनना चाहिए, उसके बाद एक ग्रीन कैंडल बनना चाहिए। तो फ्रेंड्स जो हमारा Chartink स्क्रीनर्स होता है, जो मैंने स्क्रीनर्स बना के रखे हैं अपने best four to five screeners, वो इस तरह टेक्निक पे बेस्ड होते, स्टडी बेस्ड होते, तो आप लोगों को इतना काम वो करके दे देते ताकि आपको रनिंग मार्केट पे इतने सारे stocks होते हैं उनमें हम लोग को ये पैटर्न कब बना है वो ढूंढना काफ़ी मुश्किल होता है। तो फ्रेंड्स इसी मुश्किल को आसान करता है हमारा Chartink पे जो हमारे स्कैनर्स होते हैं वो वो आप लोगों को इस मोमेंट पे आपको स्कैनर निकाल के देगा। और फ्रेंड्स आप उसके बाद आप खुद देख सकते हैं कि भाई कितना ज़बरदस्त यहाँ पे बैक टू बैक 10 से 15 परसेंट का आराम से मूवमेंट देखने को मिला है। तो फ्रेंड चलिए आज मैं यही चीज़ें दोस्तों बात करने वाला हूँ। जैसे डोजी का एग्जांपल मैंने आप लोगों को दिया था कि भाई डाउन ट्रेंड में होना चाहिए, डोजी बना उसके बाद यहाँ पे ग्रीन कैंडल बना, इतना हमको Chartink स्क्रीन स्किन करके दे देगा, बस आप लोगों को एंट्री लेना होता है। तो फ्रेंड चलिए आज की जो जो स्कैनर है वो मैं आप लोगों को यहाँ पे फ्री गिव अवे प्रोवाइड करवाने वाला हूँ न्यू ईयर के उपलक्ष्य में, ताकि तो ये first week of January open रहेगा दोस्तों। आप लोगों को नॉमिनेट करना, आप लोगों को जो भी Chartink स्कैनर आप लोगों के नाम पे लकी ड्रॉ जैसा कुछ सिस्टम रहेगा इसमें आप लोगों को निकलेगा, तो हम यहाँ पे आप लोगों को लिंक प्रोवाइड करवा दूंगा। तो चलिए फ्रेंड्स आगे बढ़ते हो तो स्कैनर से हम सबसे पहले फ्रेंड्स जो हमारा डोजी वाला जो हमारा स्कैनर था शॉर्ट सेलिंग के लिए स्कैनर है ये पहला। मैं आपको सारे स्कैनर्स एक्सप्लेन करने वाला हूँ, क्या लॉजिक है वो भी मैं आप लोगों को एक्सप्लेन करने वाला हूँ। काफ़ी लर्निंग वीडियो भी होने वाला है साथ ही साथ गिव अवे के साथ। तो वही पहला स्कैनर जो है फ्रेंड्स ये है डोजी। तो चलिए फ्रेंड डोजी पे मैं बैक टेस्टिंग पे क्लिक करता हूँ। दोस्तों मैं बताया तो मैं जो बैक टेस्टिंग होती है वो ऐसी कुछ फर्जी टाइप की नहीं होती, क्योंकि मेरे एकदम कोई फेक अलर्ट नहीं आते। तो काफ़ी टाइम से मेरे साथ जुड़े हुए इस चैनल पर उनको पता है कि भाई मेरे कुछ इस तरह नहीं कि ऑफ मार्केट में मैं टेस्ट कर रहा हूँ कुछ और आ रहा है, रनिंग मार्केट में कुछ और आ रहे हैं। तो चलिए फ्रेंड सबसे पहले हम छोटा ड्यूरेशन लेते हैं, बिल्कुल मैं इसको एक्सटेंड करूँगा, कोई दिक्कत नहीं है। तो भाई लोडिंग लोडिंग लोडिंग, तो ये हुआ है लोड। सबसे पहले हम देख लेते हैं कि भाई आज दो दिन के अंदर उसने तीन स्टॉक निकाल के 28 तारीख को दिया, 29 तारीख को दिया, दो स्टॉक निकाल के। तो फिर सारे मैं stocks का आप लोगों को यहाँ पे एनालिसिस बताने वाला हूँ। तो कोशिश करूंगा दोस्तों मैं कवर करने की, लेकिन वीडियो बहुत ज़्यादा लंबा ना हो क्योंकि इस समय ये सर्च नहीं कर रहा है। ठीक है, इसको छोड़ते नेक्स्ट देख ले, क्योंकि इस समय फ्रेंड्स मेरा इंटेंशन आप लोगों को गिव अवे प्रोवाइड करवाने का है। साथ ही मैं थोड़ी डिटेल करूंगा आप लोग किस तरह से पार्टिसिपेट कर सकते हैं। पीएनसी देख लेते हैं दोस्तों, उनतीस तारीख को दस बज के दस मिनट पर आया है। तो ये है शॉर्ट टर्म बेस्ड होता है दोस्तों, इसमें हम खरीद के दो से तीन दिन हम इसमें होल्ड करके रख सकते हैं। तो फ्रेंड्स ये देखिए यहाँ पर सेम हमको पूरी कंडीशन बनी है कि भाई डाउन ट्रेंड में था, डोजी बना, उसके बाद ग्रीन कैंडल बना, ठीक है, ग्रीन कैंडल बना, उसके बाद आप खुद देख सकते हो दोस्तों यहाँ पे आराम से पाँच परसेंट का हम लोग का एक दिन का टारगेट रहता है उसमें, जो हमारा डोजी वाला स्कैनर रहता है, ठीक है। और देख लेते हैं ये, ये वाला 28 तारीख को ढाई बजे यहाँ दिखा रहा है, लेकिन जब मैं इसको चेंज करूँगा तो ये थोड़ा और टाइम चेंज होगा, क्योंकि मुझे याद है मैंने इस पर ट्रेड लिया था, मैंने काफ़ी अर्ली ट्रेड लिया था। ये रहा दस बज के दस मिनट पे उनतीस तारीख को पीएनसी। तो फ्रेंड्स यहाँ पर इसको मैं कहूँ तो पाँच मिनट में अगर कन्वर्ट कर लेता हूँ तो इसमें और भी बड़ा मूवमेंट देखने को मिल रहा था, यहाँ कहीं पे हमको देखने को मिल रहा था। तो आराम से पाँच परसेंट हमारा दो दिन में यहाँ पे देखने को मिल गया। अब देख लेते भाई क्या है ये, हम्म, अट्ठाईस तारीख को ट्वेंटी एट्थ को नौ चालीस पे मैं इसको डेली पे कन्वर्ट कर लेता हूँ दोस्तों फिर से, ताकि हमको डोजी देखे रियली बन रहा है क्या। और भी डोजी नहीं दोस्तों, इस तरह मेरे बहुत सारे स्कैनर्स हैं, पाँच से चार से पाँच अलग अलग स्ट्रेटजी बेस्ड। तो फ्रेंड्स यहाँ देख सकते हैं कि भाई ये रहा डोजी, ठीक है, और डोजी बनने के बाद सीधा फ्रेंड्स उसने यहाँ पर एक सात से आठ परसेंट का बड़ा मूवमेंट निकाल के दिया है। और देखेंगे दोस्तों, बिल्कुल मैं सारे दिखाऊंगा आप लोग, कोशिश करूंगा सारे दिखाने की यहाँ पे, ठीक है। ऐसा कुछ हाइट जैसा कुछ नहीं दोस्तों। एम डी इंडिया सत्ताईस तारीख को ये रहा फ्रेंड्स, सत्ताईस तारीख को यहाँ पर उसने हमारा हम्म, इस मोमेंट पे डोजी बनाया, ठीक है, और इस मोमेंट पे एंट्री पॉइंट निकाला, उसके बाद हमने एंट्री लिया तो उसने यहाँ पे आराम से हमको फिर से पाँच परसेंट से तेरह परसेंट के बीच का यहाँ पे मूवमेंट दिखाया है। तो फ्रेंड्स अभी ये छः दिन है फ्रेंड्स, बिल्कुल इसको बढ़ाऊंगा, ऐसा कुछ भी नहीं, नथिंग टू हाइड। जो अगर नई मूवमेंट दिया तो it's okay, will agree, क्योंकि स्टॉक मार्केट में कुछ भी होता है यहाँ पे। ज़रूरी नहीं कि भाई हमेशा हर स्ट्रेटजी काम करे ही करे। हिल्टन को देख लेते भाई छब्बीस तारीख को, ये रहा डोजी। लॉजिक को समझना दोस्तों, किस तरह का ये हमारा जो स्किनर है वो ढूंढ कर निकाल रहा है। ये देखिए डोजी बनी, ठीक है, और ये रही हमारी डिसीजन मेकर कैंडल, और उसके बाद डिसीजन मेकर कैंडल पे हमने एंट्री ली कहीं पे, तो पाँच परसेंट का मोमेंट उसने हम लोगों को फिर से यहाँ पे निकाल के दिया। अभी भी इसमें चल रहा है दोस्तों, कोई दिक्कत नहीं है, आगे बढ़ेगा। अभी फ्रेंड्स आपने एक चीज़ ध्यान दी होगी यहाँ पर कि ये देखिए एक सोलह तारीख के बाद एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस दिन तक उसने हमको कोई स्टॉक निकाल के नहीं दिया। तो फ्रेंड्स क्यों देगा? निफ्टी फिफ्टी आप देख सकते हैं भाई, मैं इसको पाँच मिनट में कन्वर्ट करके बता देता हूँ दोस्तों कि पिछले आ, दस दिनों से जिस ड्यूरेशन हमको शॉर्ट टर्म के स्टॉक निकाल के नहीं दिए उस टाइम से फ्रेंड्स ये तेज़ी से यहाँ से डाउनफॉल में था। तो फ्रेंड्स हमको नहीं चाहिए ऐसे स्टॉक, स्कैनर को भी इतना समझ हो जाता है कि भाई अगर निफ्टी गिर रहा है, डाउनफॉल में है, तो हमको कोई स्टॉक जनरेट कर कर ना दे तो ही अच्छा है, क्योंकि no trading is also one of the trading. तो ये क्या करता है फ्रेंड्स, बाई कॉल निकाल के देता है, लेकिन निफ्टी डाउनफॉल में तो ये बाई कॉल क्यों निकाल कर देगा, हमको नहीं चाहिए दोस्तों ऐसे बाई कॉल। तो भाई अभी तो फ्रेंड्स यहाँ पर इस मोमेंट पे दोस्तों मैंने भी जो अपना पर्सनली बता रहा हूँ दोस्तों मेरे पोर्टफोलियो के बारे में, मैंने यहाँ पे अपना पूरा पोर्टफोलियो थर्टी फर्स्ट कल ही खाली कर दिया। आज एक जनवरी में वीडियो बना रहा हूँ तो थर्टी फर्स्ट ट्वेंटी ट्वेंटी टू को मैंने पूरा पोर्टफोलियो खाली कर दिया, क्योंकि फ्रेंड्स काफ़ी बैड सेंटीमेंट चल रहा है मार्केट में, कोविड की न्यूज़ वगैरह आ रही है, वो बर्फीला तूफान अमेरिका में चल रहा है, तो कुछ न्यूज़ लग रहा है दोस्तों मुझे कि भाई न्यू ईयर की स्टार्टिंग शायद बहुत अच्छी ना हो, तो मैंने अपना पोर्टफोलियो पूरा एम्प्टी कर दिया दोस्तों यहाँ पर देखकर। यहाँ थोड़ी बहुत मैंने ऐड किया था, लेकिन कल मैंने थर्टी फ्राइडे को, लास्ट फ्राइडे मैंने पूरा अपना एम्प्टी कर दिया है। मेरे तीन ट्रेडिंग अकाउंट से तीनों को मैंने पूरा क्लोज कर दिया। तो तीन क्यों रखे दोस्तों, मैं किसी ने आप लोगों को फ्री होकर बताऊंगा कि भाई तीन ट्रेडिंग अकाउंट क्यों रखे। मैंने फिलहाल अभी छोटा ब्रीफ देता हूँ दोस्तों। एक ट्रेडिंग अकाउंट में रखता हूँ सिर्फ intraday के लिए, एक रखता हूँ शॉर्ट टर्म के लिए, एक अकाउंट लॉन्ग टर्म के लिए। क्यों तीन, एक ही में क्यों नहीं करते दोस्तों? ह्यूमन साइकोलॉजी होती है, ह्यूमन के माइंड को कंट्रोल करना बहुत मुश्किल है। जब आप intraday कर रहे हैं तो आप अपना पुरानी होल्डिंग भी चेक करोगे बार बार, और स्टॉक नीचे गिरा तो आपका माइंड डाइवर्ट होता है। तो बहुत से रीजन दोस्तों मैं किसी दिन बनाऊंगा आप वीडियो की, मैं तीन डीमाट अकाउंट की होल्डिंग करके रखता हूँ। तो फ्रेंड्स फिलहाल मैंने तीनों को ही बिल्कुल एम्प्टी कर दिया। मुझे लग रहा है स्ट्रॉन्ग फीलिंग कि भाई एनीवेज मैं हमेशा राइट नहीं हो सकता कि भाई जिस तरह गिरा है तो अभी और इसमें एक और चीज़ दोस्तों, डामाडोल दिख रहा है तो अठारह सौ का लेवल पिछले कितने दिन से बाईस तारीख से तोड़ा है ना, जब से उसने अठारह सौ का लेवल को छोड़ ही नहीं पा रहा है, डामाडोल स्थिति लग रही है। अठारह सौ लेवल अगर नीचे जाता है ना तो फिर से एक फॉल देखने को मिल सकता है दोस्तों। इसलिए जब तक अठारह अठारह सौ नहीं, सॉरी मैं अठारह सौ बोल रहा हूँ, अठारह हज़ार, तो अठारह हज़ार का लेवल जब तक निफ्टी दूर नहीं जाएगा फ्रेंड्स, एक अच्छे साइन नहीं दिख रहे हैं यहाँ पर। तो ठीक है, एनीवेज हम लोग अब ये बात करते हैं। अब फ्रेंड्स आगे बढ़ते दोस्तों नेक्स्ट स्टॉक की अपर सर्किट का स्टॉक। तो फ्रेंड्स मैं कोई भी रैंडम स्टॉक पिक कर लेता हूँ। ये दो दिन दो आवर्स का है, तो ये काफ़ी स्टॉक निकाल के देता है, दिन में दो तीन स्टॉक देता है जिनमें अपर सर्किट लगने वाला होता है। एक ये ले लेते हैं भाई, ये वाला स्टॉक उसे निकाल के दिया पेरा केबल तीस तारीख को, यानी कि लास्ट लास्ट मार्केट में ही फ्राइडे को। तो भाई इसमें क्या होता है अपर सर्किट की लॉजिक फ्रेंड्स, अपर सर्किट में होता ये है, ये देखिए तो ये क्या करता है मेरा स्क्रीनर, अपर सर्किट का स्क्रीनर इस तरह की अपॉर्चुनिटी निकाल के देता है दोस्तों। ये देखिए यहाँ पर हमको एंट्री मिलने के कुछ चांसेस थे। इस मोमेंट पर अगर किसी ने बाई ऑर्डर लगा के रखा होगा तो उसका बाई ऑर्डर एग्जीक्यूट हुआ होगा, और उसके बाद एग्जीक्यूट होते से ही फ्रेंड्स दूसरे दिन पाँच परसेंट गैप अप, तीसरे दिन फिर पाँच परसेंट गैप अप। अब फिर फ्रेंड्स यहाँ पर फिर से हमको अपॉर्चुनिटी मिली एंट्री लेने की, बहुत बार अपॉर्चुनिटी मिली। कितनी बजे से लेके ग्यारह बज के पंद्रह मिनट से लेके तेरह एक बज के पैंतालीस मिनट से, यानी ग्यारह से दो के बीच में हमको बार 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 अपॉर्चुनिटी मिली बाई करने की। अगर जिसने बाई किया होगा तो यहाँ पर फ्रेंड्स उसके बाद देख सकते हैं यहाँ पर फिर से अपर सर्किट लग गया दो बजे से तीन बजे तक। तो कल यानी मंडे फ्रेंड्स फिर से इसमें पाँच परसेंट गैप अप ओपनिंग होने के चांसेस है। तो इस तरह का फ्रेंड्स जो हमारा स्किनर ये इस तरह के ट्रेंड को ढूंढ के बताता है, ये अपर सर्किट का स्किनर है। एक और देखते हैं दोस्तों सिमेट्रिकल ट्रेंगल। सिमेट्रिकल ट्रेंगल है काफ़ी जाना माना ओल्ड स्ट्रेटजी बेस्ड है, ओल्ड इज गोल्ड. तो चलिए फ्रेंड्स हम लोग देखते हैं कि मारुति में क्या चल रहा है दोस्तों। यहाँ पर सिमेट्रिकल ट्रेंगल क्या होता है दोस्तों, यहाँ पर आप लोगों को निकाल के देगा, लेकिन इसमें आप लोगों को थोड़ा सा ड्रॉ करने के थोड़ी छोटी सी स्किल्स होनी चाहिए। इस मोमेंट पर उसे निकाल के दिया, दो बार ऊपर टच करेगा, दो बार नीचे टच करेगा मिनिमम, ठीक है। जब भी स्कैनर आप लोगों को यहाँ पे सिमेट्रिकल ट्रेंगल निकाल के देगा, तो यहाँ पे दिया इस मोमेंट पे बारह बज के दस मिनट पे दिया, क्या किस टाइम दिया भाई इसने, बारह बज के दस मिनट, ठीक है। तो बारह दस, तो जहाँ पे जब भी अलर्ट देगा आप लोगों को दो बार ऊपर टच करना है, दो बार नीचे टच करके लाइन ड्रॉ करना है, वो लाइन जहाँ पे एड एंड होगी वहाँ पे आप लोगों को ज्वाइन कर देना है। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखना इसका टारगेट क्या होता है फ्रेंड्स, जो सिमेट्रिकल ट्रायंगल बहुत सिस्टमेटिक होता है, जो उसकी ओपन पार्ट होता है, ठीक है, यहाँ तो आधा परसेंट है, जनरली कभी कभी बड़ा ओपन पार्ट मिलता है, वही उसका टारगेट होता है, ठीक है। और नीचे वाला जो सेकंड टच है यहाँ पे उसका स्टॉप लॉस होता है। तो फिर जो सिमेट्रिकल ट्रायंगल है वो काफ़ी अच्छे से मैं वीडियो बनाया है दोस्तों, उस पर आप लोगों को, तो यहाँ पे आप लोगों को इस तरह इसमें ट्रेड लेना होता है। इसमें स्टॉप लॉस भी मिलता है, टारगेट भी मिलता है, एक्टिव पॉइंट भी मिलता है और बाई साइड भी मिलता है, शॉर्ट सेल साइड भी मिलता है। तो बस सिमेट्रिकल ट्रायंगल एक इतना अच्छा स्ट्रॉन्ग स्ट्रेटजी है जिसमें आपको बाई कॉल भी मिलते हैं, शॉर्ट सेल कॉल भी मिलते हैं, मार्केट ऊपर जा रहा है तो भी आपका प्रॉफिट बनाने की अपॉर्चुनिटी है, नीचे जा रहा है तो भी बनाने की है, कब एक्टिवेट होगा वो पॉइंट भी मिलता है और टारगेट भी मिलता है, स्टॉप लॉस भी मिलता है। सारी चीज़ें फ्रेंड्स के अंदर समावित होती हैं। तो ये इतना स्ट्रॉन्ग सिमेट्रिकल ट्रायंगल था। अभी फ्रेंड जीरो स्कैनर एक मैंने बनाया था दोस्तों, जीरो, जीरो स्कैनर यानी कि जीरो स्टॉप लॉस। इसमें कोई स्टॉप लॉस जैसा कोई सीन नहीं होता है। क्यों नहीं होता है दोस्तों, मैं आपको बता देता हूँ कि भाई क्या हुआ, ये कब जनरेट हुआ। ये वाला जनरेट हुआ भाई छब्बीस तारीख को एक बज के चालीस मिनट, छब्बीस तारीख को एक बज के चालीस मिनट कहाँ पर है भाई, अट्ठाईस, छब्बीस तारीख को एक बज के चालीस मिनट, ओके। तो फ्रेंड ये रहा छब्बीस तारीख को एक बज के चालीस मिनट, हम्म, ये ठीक है। तो फ्रेंड यहाँ पर देख सकते हैं जैसे ही एक्टिवेट हुआ स्टॉप लॉस जैसे कोई चीज़ ही नहीं, ऊपर गया ही नहीं है ये, ठीक है। यहाँ पे छब्बीस तारीख को एक बज के चालीस मिनट, यहाँ से ऊपर जाता फिर नीचे जाता तो हम बोलते भाई चलो स्टॉप लॉस कितना लगा, यहाँ पे कुछ नहीं गया स्टॉप लॉस, सीधा एक्टिवेट हुआ, एक्टिवेट होते से ही सीधा उसने तेजी से नीचे गिरता हुआ गया, मार्केट हो गया क्लोज। अगर हम एक और नेक्स्ट डे रखते हैं तो वन परसेंट उसने हम लोग को आराम से निकाल के दे, लेकिन मार्केट क्लोज हुआ हाफ परसेंट में, कोई दिक्कत नहीं है। तो ये होता है फ्रेंड्स, इसलिए मैंने इसका नाम रखा है नो स्टॉप लॉस स्ट्रेटजी। एक और friends B T S T, B T S T थोड़ा सा फ्रेंड्स ऐसा है कि उसने पिछले स्टॉक निकाल के नहीं दिए, क्यों देगा फिर से बोलूँगा दोस्तों, क्योंकि जो हमारा निफ्टी है वो इतने दिनों से नीचे गिरा पड़ा, तेज़ी से जा रहा है। बी टी एस टी फिर से फ्रेंड्स आप बाई टुडे सेल टुमारो तो नहीं निकाल के दिए दोस्तों, क्यों देगा? आप लोग जिनने बी टी एस टी स्कैनर है वो लोग मुझे पिंग करते सर निकाल के नहीं दे रहा है मार्केट, तो मैम उसको भी इतना ट्रेंड हो जाता है दोस्तों कि वो उसको पता होता है कि भाई मुझे नहीं निकाल के देना है, अभी मार्केट सेंटिमेंट अच्छे नहीं है। तो उसी तरह फ्रेंड्स हम लोग उसको फीड करते हैं, उसी तरह सिखाते हैं कि भैया अगर मार्केट गिर रहा है तो हमको बी टी एस टी निकाल के ना दो, no trading is also one of the best trading. बाईस तारीख को निकाल के दिया इसने A T G last stock, और आज हो रही है एक तारीख, यानी दस दिन पे नौ दिन पहले निकाल के दिया। बाईस तारीख को देख लेते भाई क्या परफॉर्मेंस रही उस दिन।
बी टी एस टी बाईस तारीख और और फ्रेंड्स इसमें हमको दो परसेंट का टारगेट लेकर चलते हैं। अगर हमको ये रही बाईस तारीख, ठीक है, तो अगर फ्रेंड्स हम लोगों को जो टारगेट है वो पहले दिन ही दो परसेंट मिल गया तो फ्रेंड्स हम पहले दिन घर नहीं लेके जाएंगे, हम हम वापस उसी दिन बुकिंग कर लेंगे। देख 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 रहे हैं दोस्तों कितने तरीके से उसे निकाला है। उसको पता मार्केट डाउनफॉल है, लेकिन उसे निकाल के दिया तो अपनी इज्जत बचाने के लिए उसने सेम डे, कल तो पता था मार्केट डाउन चल रहा है तो नीचे गिरना ही है मार्केट को, लेकिन तब भी उसने सेम डे हम लोगों को अब यहाँ पे दो परसेंट मूवमेंट निकाल के दे दिया। दूसरे दिन तो वो गिरेगा क्योंकि market itself, Nifty itself, Covid news, America में बर्फीला तूफान, China border tension, so many things है, तो नीचे तो जा ही रहा है, रीज़न है। लेकिन फिर भी जब स्टॉक निकाल के दिया तो अपनी इज्जत बचाने के लिए भी उसने यहाँ पे एक दो परसेंट का मूवमेंट ऑन द स्पॉट दिया। तो फ्रेंड इस तरह के स्क्रीनर्स होते हैं दोस्तों, Chartink इस तरह का स्ट्रॉन्ग टूल है दोस्तों, जो उसको मैंने कुछ सात से आठ साल से मैं काम कर रहा हूँ, तो स्क्रीनर मैं बना के रखे हैं। आप लोगों को अगर लगता है कि भाई कोई भी स्कैनर आप लोगों को चाहिए तो फिलहाल न्यू ईयर के उसमें मैं फ्रेंड्स यहाँ पर आप लोग गिव अवे कर रहा हूँ। तो अब फ्रेंड्स बात आती है गिव अवे में किस तरह आपको पार्टिसिपेट करना है। तो फ्रेंड्स आप लोग कुछ नहीं, सिंपल कमेंट कर देना है कि हाँ भाई मुझे आई वांट पार्टिसिपेट। और फ्रेंड्स एक और चीज़ लास्ट टाइम मैंने दिया था तो कुछ लोग दो दो कमेंट करते हैं, दो नहीं होगा दोस्तों, मेरे पास टूल है उससे मैं फिल्टर कर लूँगा, डुप्लीकेट कमेंट रिमूव हो जाएंगे, तो एक कमेंट करो, ठीक है। तो आप लोगों के कमेंट के बेस पे आप लोगों का पार्टिसिपेशन माना जाएगा। तो इसका फ्रेंड्स मैं नेक्स्ट वीकेंड को, नेक्स्ट वीकेंड कब है दोस्तों, नेक्स्ट वीकेंड यानी कि एट्थ फ्राइडे, तो शायद सिक्स की इवनिंग को मैं वीडियो बनाऊं या फिर सेवन्थ को बनाऊं, जब भी मेरे को टाइम मिलेगा, तो सिक्स या फिर सेवन को मैं आ, इसका रिजल्ट डिक्लेयर करूंगा। तो फ्रेंड जिस जो भी जिन लोगों का नाम आएगा उनको मैं एनी वन स्क्रीनर मैं यहाँ पे आप लोगों को मुझे पर्सनल ईमेल आईडी पे मेल कर देना होगा, तो मैं आप लोगों को उस पर रिप्लाई कर दूंगा। आपका नाम आएगा तो वो तो यहाँ डिस्प्ले होगा कि भाई आपका नाम आया है, आप लोगों के सामने मैं लकी ड्रॉ यहाँ पे निकाल निकालूंगा। तो जो लोग पुराना वीडियो में देखे होंगे, जिनको पता है गिव अवे मैं देता रहता हूँ दो तीन मंथ में एक बार, तो उनको पता है कि मैं क्या टेक्निक अपनाता हूँ। तो देखते हैं इस बार कोई नया टेक्निक फिर से हम ट्राई करेंगे, नई चीज़ों को ट्राई करना हमेशा आ, मानता हूँ। तो फ्रेंड्स इतना ही था दोस्तों आज का वीडियो। तो आप लोग नॉमिनेट कीजिए और आ, ये जनरली ये पेड स्क्रीनर्स होते हैं, प्रीमियम स्क्रीनर्स है, लेकिन मैं इस न्यू ईयर के उसमें फ्री ऑफ कॉस्ट। और कितने लोगों को देना है फ्रेंड्स वो भी डिपेंड करता है कितने पार्टिसिपेंट आते हैं। अगर मान लो वन थाउजेंड आते हैं तो बीस लोग भी हो सकते हैं, ऐसे कुछ नहीं, कोई बड़ी बात नहीं है। तो तो काउंट में अभी डिक्लेयर नहीं कर रहा हूँ कि भाई रील नहीं कर रहा हूँ कितने लोगों को देना है। अगर दो दस हज़ार आते हैं तो भाई हमको फिर बढ़ाना पड़ेगा, और अगर सौ आते हैं तो ऐसा नहीं कि भाई सौ आ रहे हैं तब भी मैं पचास लोगों को दे रहा हूँ, टेन थाउजेंड आए तब भी पचास लोगों को दे, ऐसा नहीं है। विल सी कितने कमेंट्स आते हैं उसके हिसाब से काउंट भी बढ़ जाएंगे। तो इतना ही था दोस्तों, आप सब लोगों को नए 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 दिवस नए ईयर्स की हार्दिक शुभकामनाएं। सो थैंक्स दोस्तों, thanks for watching, bye bye.